नमस्कार, InKhabar में आपका स्वागत है। Uttar Pradesh में विधानसभा चुनाव होने में अभी सवा साल है। होना ये चाहिए था कि विपक्ष लामबंद होता, सरकार को घेरता। हाथरस में एक हद तक लामबंदी दिखी भी, लेकिन राज्यसभा चुनाव में विपक्ष की वो लामबंदी तार तार हो गई। विपक्ष बिखरा हुआ दिखाई दिया। एक सीट को लेकर के BJP ने ऐसा दांव खेला कि पूरा विपक्ष चित हो गया। क्या BJP ने जानबूझ करके ऐसा किया या BSP और BJP में कोई बहुत बड़ी डील हुई है? दो तरह की बातें आ रही है। एक बात यह आ रही है कि BJP और BSP में बहुत बड़ी डील हुई है और BJP BSP की नज़दीकियां किसी से छिपी नहीं हैं। पिछले एक डेढ़ साल की राजनीति पर गौर करेंगे तो पता चल जाएगा कि मायावती ने BJP या BJP सरकार के खिलाफ कोई सख्त स्टैंड नहीं लिया है। चाहे कश्मीर में अनुच्छेद तीन सौ सत्तर खत्म करने का मसला रहा हो या हाल के दिनों में हाथरस की घटना हो या छत्तीसगढ़ का चुनाव हो, मायावती कांग्रेस के प्रति ज़्यादा आक्रामक रही BJP की तुलना में। तो कहा यह जा रहा है कि मायावती ज़मीनी हकीकत को समझ रही हैं और चूंकि केंद्र में एन डी ए की सरकार है इसलिए सरकार से बना के भी चलना चाहती हैं और इनके बीच में आपस में बातचीत भी हुई है दो हज़ार बाईस की सियासत को लेकर के। इस बीच में पंचायत और एम एल सी का भी चुनाव होना है, राज्यसभा सदस्यों का चुनाव चल रहा है। दूसरी बात ये आ रही है कि मायावती का BJP और केंद्र सरकार के प्रति सॉफ्ट कॉर्नर था, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं थी जिसकी वजह से अचानक वो सपा के प्रति आक्रामक हो जाए। BJP ने एक दांव खेला। BJP चाहती तो अपना नौ कैंडिडेट राज्यसभा चुनाव में उतार सकती थी। पंद्रह सदस्यों का एक पैनल भेजा गया केंद्रीय नेतृत्व को, उसमें से आठ पे मुहर लग के आ गया, नौवें के बारे में कुछ नहीं कहा गया। अपना दल एस जो है दबाव बना रहा था अपने कैंडिडेट के लिए। BJP को लगा कि वो छोड़ देते हैं, BJP ने छोड़ दिया, लेकिन सिर्फ यूं ही नहीं छोड़ दिया, उसके पीछे दांव था एक। वो इसलिए छोड़ा कि इस इस गैप को भरने के लिए कौन कौन आगे आ रहा है, यानी कि दो मुख्य दल जो हैं जिनकी BSP की सदस्य संख्या अट्ठारह है, कि स्वाभाविक रूप से सपा और बसपा ही आगे आएंगे क्योंकि कांग्रेस के पास संख्या बल नहीं है। तो वो उसका दांव काम कर गया। BSP आगे आई, उसने सपा से संपर्क साधने का प्रयास किया, सपा ने उसको कोई भाव नहीं दिया, तो फिर BSP जो है आक्रामक हो गई। और जब BSP आक्रामक हुई, उसके साथ विधायकों को Akhilesh yadav ने, सपा प्रमुख ने गले लगा लिया, तो फिर सपा ने निर्दलीय प्रकाश बजाज को अपना समर्थन दे दिया। यहाँ से जो खाई लोकसभा चुनाव के दौरान गठबंधन बना और उसके बाद अलगाव हुआ, जो खाई अभी कम चौड़ी थी वो और ज़्यादा चौड़ी हो गई। पहली गलती Akhilesh yadav ने ये कर दी कि फ़ोन नहीं उठाया सतीश मिश्रा को, और दूसरी गलती ये हुई कि ram gopal yadav जो कि पार्टी के महासचिव हैं और Akhilesh yadav के सबसे बड़े रणनीतिकार, उन्होंने कहा कि नहीं, पार्टी एक ही उम्मीदवार पर चुनाव लड़ा, पार्टी का एक ही उम्मीदवार चुनाव लड़ेगा। अब BSP को ये भी कहने का बहाना मिल गया कि हम तो बातचीत करके ये रास्ता निकालना चाह रहे थे कि डिम्पल यादव से हमें हमदर्दी थी, वो लोकसभा चुनाव नहीं जीत पाई थी, कि उनको उतार दिया जाए, लेकिन Akhilesh yadav ने फ़ोन नहीं उठाया। तो आप कह सकते हैं कि BJP ने जो ये धोबिया पाट दाव खेला वो दाव काम कर गया, विपक्ष बिखर गया और अब ऐसा बिखरा हुआ है कि आगे आने वाले चुनाव में दोनों के बीच में नज़दीकियां संभव नहीं है। तो BJP दो हज़ार बाईस तक इस दोस्ती को ले जा करके और आ, कोई कठिन परिस्थिति पैदा होती है तो उसमें BSP को अपने पाले में रखने के लिए तैयारी कर रही है, डील की है केंद्र में उनको कोई बड़ा पोस्ट देने के लिए। तो इस पे नज़र रहेगी क्या क्या डेवलपमेंट होता है, क्योंकि राजनीति है, राजनीति में ना कोई अस्थायी दोस्त होता है ना अस्थायी दुश्मन होता है। यूं भी मायावती भी चाह ही रही है क्योंकि बहुत दिनों से सत्ता से बाहर हैं। जैसे ही कोई इसको लेकर अपडेट मिलेगा हम आपको बताएंगे। रहिए ना बेखबर, देखते रहिए InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना।